नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। यूपी लेखपाल एवं उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2022, भारत का भूगोल प्रैक्टिस सेट 28। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट 27 तक देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, जिसका लिंक प्लेलिस्ट का मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है, इसमें जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र का सबसे सही विवरण है। तो जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र का सबसे सही विवरण पूछा है, कौन सा है? दिया है बायोगैस उत्पादन स्थल, खनिजों की कमी वाले भंडार, या सतत विकास के अध्ययन स्थल, या वनों की कटाई से प्रभावित स्थल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र की सबसे सही विवरण है तो वह है सतत विकास के अध्ययन स्थल। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सतत विकास के अध्ययन स्थल। क्वेश्चन नंबर 2 पर आते हैं, भारत के किस राज्य में अरबिटू अरबिट्टू वन्यजीव पशु विहार स्थित है? तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश या कर्नाटक में? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, इसमें कर्नाटक में है। किसमें है? कर्नाटक में। कर्नाटक में ये मैसूर में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 3 है, दुर्लभ साइबेरियाई दुर्लभ साइबेरियाई सारस में नियमित रूप से आया करते हैं, जो कि एक वैश्विक विरासत स्थल भी है। तो साइबेरियाई जो सारस है ये कहाँ पर आया करते हैं, किस राष्ट्रीय उद्यान में आया करते हैं, ये पूछा जा रहा है इसमें। ऑप्शन देखिए दिया है इसमें कान्हा राष्ट्रीय उद्यान या वेदथंगल पक्षी अभ्यारण्य या केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान या रंगनाथिडू पक्षी विहार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है दुर्लभ जो साइबेरियाई सारस है ये नियमित रूप से आते हैं। और ये कहाँ पर है अगर पूछेगा, ये ठंड के मौसम में आते हैं। तो ये केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो ये आपका राजस्थान में है। ये कहाँ पर है? राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर 4 पर आते हैं, दिया है निम्न में से किस प्रजाति को कश्मीरी हिरण भी कहा जाता है? दिया है चीतल, संगाई, बारहसिंगा या हांगुल। तो कश्मीरी हिरण कहा जाता है किस प्रजाति को? तो वह है हांगुल।
तो हांगुल जो प्रजाति है कश्मीर हिरण कहा जाता है और यह खासकर जो है श्रीनगर के जो दाचीगाम राष्ट्रीय पार्क में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर पाँच पर आते हैं, भारतीय वन्य जीव संस्थान में स्थित है। तो भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ पर स्थित है? दिया है गंगटोक, ईटानगर, देहरादून या नागपुर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, देहरादून। यानी भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ पर स्थित है? देहरादून में स्थित है। क्वेश्चन नंबर छह पर आते हैं, निम्नलिखित में से क्या भारत में बाघा की आबादी के लिए खतरा नहीं है? तो बाघा की आबादी के लिए खतरा नहीं है ये पूछ रहा है। बाघों है यहाँ पर, बाघा नहीं है, बाघों की आबादी के लिए खतरा नहीं है। तो दिया है उपलब्ध शिकार में कमी या वन्य जीव, यहाँ पर वह है प नहीं है, वन्य जीव गलियारों का संयोजन या मवेशियों की चराई या प्राकृतिक वास का विखंडन। तो भारत में जो है बाघों की आबादी के लिए क्या खतरा नहीं है? तो वह है वन्य जीव गलियारों का संयोजन, ये खतरा नहीं है। तो बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सात है, कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र कौन से राज्य में स्थित है? दिया है यहाँ पर आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु या केरल। तो कुडनकुलम जो है ये स्थित है कहाँ पर? तमिलनाडु में। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। तो कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र तमिलनाडु राज्य में स्थित है और इसकी स्थापना की अगर बात करते हैं तो ये 1988 में इसकी स्थापना की गई थी। 1988 में सोवियत संघ रूस की सहायता से। क्वेश्चन नंबर आठ है, चार शब्दों में से एक शब्द वर्ग समूह ऐसा है जिसमें अन्य तीन सदस्य संबंधित है, एक वर्ग समूह पहचानिए। इसमें एक वर्ग समूह पहचाना, जैसे दिया है इसमें कोयला, नरम कोयला, पत्थर कोयला, भूरा कोयला। इसके एक भिन्न है ये कोयला। तो कोयला शब्द एक वर्ग समूह ऐसा है जिसे तीनों यानी नरम कोयला, पत्थर कोयला, भूरा कोयला से संबंधित है। तो इसमें ए राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नौ पर आते हैं, निम्न में से क्या धात्विक खनिजों की श्रेणी से संबंधित नहीं है? टीन, निकेल, बॉक्साइट या कोयला। तो क्या संबंधित नहीं ये पूछा जा रहा है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी, कोयला जो है धात्विक खनिजों से संबंधित नहीं है। कोयला जो है संगमरमर आदि अधात्विक खनिज होते हैं ये। क्वेश्चन नंबर दस है, एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? गुजरात, असम, अरुणाचल प्रदेश या नागालैंड। तो एशिया का सबसे पुराना जो तेल उत्पादक क्षेत्र है वह है कहाँ पर? असम में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। असम में एक डिगबोई स्थान का नाम है जो एशिया का पहला उत्खनित होने वाला तेल कुआँ है, डिगबोई, जो असम में है।
और यहाँ पहली जो रिफाइनरी की शुरुआत हुई थी 1901 में शुरू की गई थी रिफाइनरी की, तेल शोधन की। और यह विश्व का सबसे पुराना तेल क्षेत्र माना जाता है, असम के डिगबोई। क्वेश्चन नंबर 11 पर आते हैं, मदुरई शहर किस नदी के तट पर स्थित है? दिया है कुवम, कावेरी, वैगाई या पेन्नार। तो मदुरई शहर जो है वैगाई नदी के तट पर स्थित है, तमिलनाडु में पड़ता है ये। क्वेश्चन नंबर 12 पर आते हैं, Indira Gandhi memorial tulip garden कहाँ पर है? चंडीगढ़, मैसूर, श्रीनगर या दार्जिलिंग में? तो ये कहाँ पर है Indira Gandhi memorial tulip garden? तो ये है श्रीनगर में। तो इसका राइट आंसर सी होगा, श्रीनगर, जम्मू कश्मीर। क्वेश्चन नंबर 13 पर आते हैं, यहाँ पर दिया है मोनोजाइट। मोनोजाइट रेत में कौन सा खनिज मौजूद होता है? थोरियम, टैल्क, माइका या ग्लेना। तो मोनोजाइट रेत में कौन सा खनिज मौजूद होता है? तो इसमें होता है थोरियम खनिज जो है मौजूद होता है। मोनोजाइट अगर देखा जाए तो ज़्यादातर ये पाया जाता है कहाँ पर? केरल के जो समुद्री तट है वहाँ पर मोनोजाइट सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, केरल के समुद्री तटों पर, जो थोरियम का मुख्य स्रोत होता है। क्वेश्चन नंबर 14 पर आते हैं, भारत के किस राज्य में चांदी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, कर्नाटक या गुजरात में? तो भारत में के जो कौन सा राज्य है जहां पर चांदी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? तो वह राज्य है राजस्थान। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, राजस्थान। तो भारत के राजस्थान राज्य में जो चांदी जो है अयस्क है एक प्रकार के, जो प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 15 पर आते, अभ्रक किस राज्य में बहुतायत में पाया जाता है? पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, बिहार या राजस्थान में? तो अभ्रक पाया जाता है बहुतायत में कहाँ पर? ये भी राजस्थान में ही पाया जाता है। यानी भारत में जितना कुल भंडार है अभ्रक का, उसका 41% जो है केवल राजस्थान से अभ्रक प्राप्त किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 16 पर आते हैं, निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक नदी तटीय रिवर राइन बंदरगाह है? नदी तट तटीय, जिसको इंग्लिश में रिवर राइन कहा जाता है, बंदरगाह है। दिया है कोच्चि, मुंबई, कोलकाता या तूतीकोरिन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी, कोलकाता। तो कोलकाता बंदरगाह जो है एक प्रकार का नदी तटीय बंदरगाह है और यह जो है समुद्र तट पर न स्थित होकर थोड़ा सा भूभाग के अंदर यानी हुगली नदी के तट पर स्थित है ये।
क्वेश्चन नंबर 16 पर आते हैं, सॉरी 18 नंबर है। 2015 में अंटार्कटिका में स्थापित नवीनतम रिसर्च बेस का नाम क्या है? दक्षिण गंगोत्री, मैत्री, भारती या लोटस? तो इसमें है भारती। क्वेश्चन नंबर 19 है, सौर ऊर्जा द्वारा पूर्ण रूप से संचालित विश्व का सर्वप्रथम हवाई अड्डा कौन सा है? दिया है कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, दुबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा या कंसाई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए, कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। क्वेश्चन नंबर 19 है, 20 होना चाहिए, 19 ही है। बृहदेश्वर मंदिर किस प्रकार की सामग्री से बनाया गया था? साबुन बनाने के पत्थर या ग्रेनाइट या बलुआ पत्थर या संगमरमर से? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, ग्रेनाइट से बनाया गया था। तो ग्रेनाइट पत्थर से। और यह जो है बृहदेश्वर मंदिर यूनेस्को की जो है विश्व विरासत स्थल में भी शामिल है। क्वेश्चन नंबर 20 पर आते हैं। दिया है जीरो माइल स्टोन को ब्रिटिश द्वारा स्थापित किया गया था, जो इस बिंदु का प्रयोग सभी दूरियों को मापने के लिए करते थे। यह कहाँ है? मुंबई, कोलकाता, नागपुर या नई दिल्ली? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, नागपुर में। क्वेश्चन नंबर 21 है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना था? तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर या तीन सौ तिरपन या चार सौ दो या चार सौ अट्ठाईस। तो इसका राइट आंसर एक ये हो जाएगा इसमें तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर भारत का जनघनत्व है 2011 के अनुसार। क्वेश्चन नंबर 22 है और अंतिम क्वेश्चन है, नवीनतम जनगणना के अनुसार किस भारतीय राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम या नागालैंड का? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी बी, अरुणाचल प्रदेश का। तो अरुणाचल प्रदेश का जो है जनसंख्या घनत्व कितना है? सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, जो सबसे कम है। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।